नमश्कार दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Small Industries Development Bank of India में भरतियां खुली हुई है और यह भरतियां है Assistant Manager की Grade A में ठीक है जैसा कि आप सभी देख सकते हैं जूम करके आपको दिखा सकता हूँ मैं आप है Assistant Manager की तो मैं इसमें सब बात करने वाला हूँ क्या syllabus है क्या सब्सक्राइब करने वाले हैं तो इसकी साइट आप देख सकते हैं आप सभी जानते होंगे तो कितनी कितनी पोस्ट हैं वह सबसे पहले मैं आपको बता दूब कि इंपॉर्टेंट होती है देखे चार मार्च को याने हाल में ही कल ही यह ओपन हुआ है और 24 मार्च तक आप इसे भर सकते हो पेमेंट कर सकते हो यह आपको पता हो गया ठीक है तो आपको लास्ट टेट तक रुखना नहीं है और देखे दो सबसे इंपॉर्टन चीज़ में आपको बता दू कि अपनी इमेल आईडी वह देना जो आप चालू रखते हो जिसका पासवर्ड आपको पता है ठीक है विस सारी बाते इस वीडियो में होगी तो आपको बस ध्यान से सुनते जाना है ठीक है और इने देखे बहुत सरी चीज़े बता दिए कि डेट ऑफ इग्जामिनेशन क्या है 16 अप्रेल को होगा दोस्तों तो मार्च में आप जैसे भरेंगे तो 16 अप्रेल समझ र आएगा यह सारा पॉट्शन यह पीडिएफ अपने पास रखे पीडिएफ की लिंक में आपको देदूंगा ना कहां जाकर अपलाय करना वह सब में आपको देदूंगा तो अब उसके लिए परिशान बहुत हो ना सब आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा ठीक है मेन मुद्धा है वेकेंसी का तो आप यहां पर देख सकते सत्तर अजार के आसपस आपकी तनख्वा बनेगी मैंनेजर आदमी थोड़ी ना ठीक है टोटल सौ वेकेंसी है जिसमें की एसी के लिए सोला है साथ जगह खाली है ओबीस के लिए दस जगह खाली है अन्रिजर्वड क और अधिकल डिसेबिलिटी मतलब होता है एक से जाधा डिसेबिलिटी जिसके पास होगी उसके लिए यह हो गया ठीक है और ओसी का मतलब होता है और तरफेडिकली चैलेंज्ट यहने कि जिनको हड़ी की समस्या है ऐसे कुछ है सब्सक्राइब ध्यान रखना है इन सभी को P W B D कहते है परसण विद बेंचमार्गेंगे किस के लिए जौर ना किस तरह के है जो इसका फाइदा उठा सकते हैं तो याद रखिए बेंचमार्गेंगे एक परसेंट की तीन परसेंट कि कितना इसे बलेंड कि कहा है कि minimum 40% होना ही चाहिए मिनिमम कहा है मतलब कितना भी चलेगा लेकिन 40% की disability होगी तभी उस तरह के बंदे को यह इस reservation का फायदा मिलेगा समझ यह आप समझ लेंगे ठीक है और यह जो है यह डॉक्टर प्रमानित करते हैं medical board करेगा जो भी आप से जिससे जो भी आपका इलाज कर रहा है जो भी डॉक्टर है वह आपको certificate जो बनाएगा वह प्रमानित करेगा कि हाँ यह 40% है यह 42% है जितने फिजिकली हैं वह सारी बात है उसमें लिख रहेंगे तो बहुत कुछ होगा मतलब सभी जो सर्विसमें हैं सर्विस कहीं कर रहे हैं और वह पर देरें आरहे तो उनको अनुसी दिखाना पड़ेगा अपने अगर कोई काम कर रहा है कहीं तो उसको दिखाना है ऐसी वाले को सर्टिपेट आपका लेगा आपके लेगा सब कुछ लेगा और याद रखिए इसमें सीजी पीए आप नहीं भरेंगे अप्लिकेशन में आपको सीजी पीए को अपने जो है परसेंटेज में कनवर्ट करना ह तो वो रेंज में मता दूँगा कितने कहां से कहां रीच होती है कितना मतलब इतना सीजी पी हो ऊतना हम इसमें करेंगे तो इसमें वह बता दिया अच्षा अब धीक शीजिगे तो यह खो दोस्तों कौन होता ओबी सी में दो तरह की चीज़े होती एक होती क्रीमी लेयर और एक होते हैं यह नौन क्रीमी लेयर तो यह जो रिजर्विशन मिलता नहीं नौन क्रीमी लेयर को मिलता क्रीमी लेयर को नहीं मिलता क्रीमी लेयर के जितने बंदे होते हैं सारे के स एक सब्सक्राइब चलिए थे इतना आप समझ आप देखिए घू इसे समझ का कि हैंना ऐसको परिवार कि ब्सक्राइब की अईसको हम कहते हैं कि वह नौन क्रिमी लिएर हैं मतलब इनी के लिए मिलता है और जो आठ लाग से उपर कमाते हैं। वह क्रिमी लिए रहे हैं तो उनको जन्राल की तरह ठाइट तो जन्राल क्रिटेकरी निकल के आता है EWS का मतलब क्या होता है दोस्तों EWS का मतलब होता है वही जो नौन क्रिमिलियर होते हैं याने कि ऐसा जनरल क्रिटेगरी परिवार जिसकी सालाना आए आठ लाक रुपए से कम होती है उसे हम EWS कहते हैं तो EWS उनको कहा जाता और एक सर्विसमेन है अब इनकी आये में छूट कि क्राषियर आगा है तो यहां यहां पर देख लीजिए ध्यान से कि कि किस फिजिक ली हेंडिकाप कौन कौन से हैंडिकाप के यहां पर खाली यह जगा ठीक और आकको मालhalt में कि इनके लिए मैं को ब–को सर right मतलब होता सहाय आक इसक्रायब का Всё की यह Ben अपने खुद की नहीं करेंगे ठीक है और जो इसको भी स्क्राइब चाहिए उसको पहले ही ओनलाइन एप्लिकेशन में इस चीज को शो कर देना है कि मैं स्क्राइब लेकर के आ रहा हूं और इसक्राइब का यह होता है दोस्तों कि यह कभी भी आपकी खुद से कोई आंसर नहीं करता है बैट करके ठ हो पस και और छो टोटल का मतलब सक्राइब कर दो यह पूरा पूरा मिलाग करके लिए ट्मींड कर लेंगे उन wa इंटरवी होगा फिर उनका डॉक्यमेंट वरिवेकेशन होगा इंटरवु के टाइम पर ही जब आप जाओ गो न तभी आपका डॉक्यम्ट वरिवेकेशन हो जाएगा फिर इसके बाद ओगा इसमें बॉन्ड भराया जाएगा दूस्तों तीन साल का बॉन्ड है सिट भी में जब आप काम करेंगे तीन साल का बॉन्ड है और जो तीन साल से पहले जोब को छोड़ेगा उसे दो लाग रुपए भरने पड़ेंगे ठीक है तो इसका भी ध्यान रखना आपको और यह कि मैं बात करो दूस्तों को रिजर्वेशन जो है सबको उस तरह से मिला जो सरकार देती है ठीक है और बाकि फिर फिजिकली हैंडिकेप के लिए बताया गया पर इतना सार कुछ मतलब नहीं विजुली इंप्यूर्ट से मतलब था है यह लो विजन यह बताया डेफिशन होता है कभी खुद से आंसर करते पकड़ा गया तो आपको जेल भी हो सकती इसका ध्यान रखना है तो इसक्राइब वह होना चीज़ा आपसे कम पढ़ा लिखा एक लेवल कम होना चाहिए जिसका तो उसी को माना जाएगा और इस जो है कहना चाहिए और एक स्क्राइब एक आपके का रहे आएक नियुक्ति करा के याद रखेंगे कि स्क्राइब कभी भी आपकी मदद कर नहीं जाना चाहिए मतलब कुद से कर लाएं साथ की मदद कर तो छलिए इसमें और वाखी और कुछने लिखा है और यह बस और यह तो होगady को मिलैगा सब की लिए और EWS के लिए देखो दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं जो मैंने आपको बता है ना हलका शौट में वही सब कुछ है कि आट लाग से कम जिसके उसे सब्सक्राइब क्या चाहिए और जिसने भी EWS के फैमिली में होता है तब इसे उस फैमिली को यह माना जाता है विसके बाद दूस्तों कि सिटेजन शिप कहा कि नेश्नलिटी क्या क्या कि नेपाल पूतान इन सब का हो सकता है बनदा रखन को सकता है ना और अफ्रीकन कंट्री यहां पर आप देख सकते हैं इससे पहले की नहीं होने चीए तो भाई अपसी से बात है कोई 1993 का है मैं बोल तो 1993 छोड़ो अगर आप पाच पाच मार्च यह से थोड़ा साही पीछे कर लो ना 1994 है ठीक है मार्च है ठीक है लेकिन मालने कोई एक चार मार्च का या तो यहां हो यहिस सब्सक्राइब बोल रहा था मैं आप से तीन साल का मिलत और जो सकते हैं यहां पर एक और यहां चीज़ देखना है यहां पर एक़ेना गाभर और शो तो और ऐसे पीड़ी वाला बंदा ओबीसी में आता तो तेरा साल की और अगर सेस्टी का है तो पंदरा साल की यह विजिकली हैंडिकेप के लिए एक सर्विसमेन के लिए पांस साल की है ठीक है यह आपको मालूम होना चाहिए और यह भी याद रखे कि उनके लिए कोई उमर की छ यहारा सो रूप है ठीक है याद रखेंगे मैं अब यह वर दिखा दूँगा अच्छे से समझ जाओगे आप सभी कि सभी और बस यहां पर यह कहाई कि भाई जो भी इस करेकरी से बिलॉंग करता उसको सर्टिफिकेट दिखाना पड़े का नॉन क्रीमीलियर का बनी बात है तभी तुम आपको उस दूगा एक्सर्विसमेन को उसके जॉइनिंग लेटर दिखाने पड़ेंगे और सब कुछ दिखाना पड़ता है आप अच्छा अब एजुकेशन की बात कर ले तो बैचलर डिगरी होनी चाहिए अब आपने बैचलर डिगरी लौ में की हो इंजिनि के लिए हैं मतलब 60% जनरल क्रेटेकर लेट के लिए होगा और 55% वालों के लिए हो ठीक है और एजुकेशन के बता दिया आपको बचलर डिगरी होनी चाहिए यह तो लौक है तो भी चल जाएगा इंजिनिरिंग कि तो भी चल जाएगा मास्टर डिगरी या तो फिर आपने सब अप्लाइ कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए ठीक है साथ परसेंट वाली बात यह मैंने आपको समझा दी और भाई जो भी है आपके साइर सर्डिपिकेट आपको उस समय दिखाने पड़ेंगे जब आपको कहा जाएगा ठीक है और यहां पर आपको एक चीज दिखाता हो इसको आपको बदलना है क्योंकि तो इसको करना आपको एग्रीगेट परसेंटेज में ठीक है तो 6.75 को फर्स्ट डिविजन मानते हैं और 6.25 को सेकंड डिविजन मानते है यह ध्यान रखना तो यह एक्जांपल के तोर पर बनाया गया कि कि किसी के अगर 6.75 है तो उसका प 6.25 है तो देख रहो आप सीधे 55% लिए जाएगा समझ पा रहे हैं आप सभी एना तो किस आप से बनना है तो अपने CGP को आपको एग्रीगेट की तौर पर बदलना है और यहां पर सब फॉर्मिट दिया यह पूरा फॉर्मूला है इसको बदलने का समझने का ठीक है हाला कि इसको इसको लगता है इंस्टिटूट देता है चलिए अब बात कर लिए उस्तों की पेपर कैसा क्या होगा तो मैं आपको बताता हूं यह आपको यह चीज़ तो पताइए कि इंग्लिश आती है जन्रल अवेनस आता है रीजनिंग आती कॉंटिटेटिटिव अप्टेटू सब्सक्राइब कैने मिलेगा और सोशल इशू कोई है समाजिक मुद्ध उस पर आ सकते हैं तो दो अगर निबंद आ रहे हैं तो एक निबंद बीस नंबर का है तो दो निबंद होगा चालिस नंबर के चालिस नंबर के तो निबंद लिखने और इस सब कंप्यूटर में टाइप करना यह भी बता रहा हूं करें टृटल दो 200 पहले हो चालिस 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 नंबर का टॉटल पेपर यह पूर जो पार कर लेंगे उनकोड़ रहा है तो एक नमबर मिलेगा और अगर गलत हो गया तो एक चौथा ही मार्क कड़ेंगे इसमें तो इसका ध्यान रखेंगे और तभी इसको करेंगे अब आप समझ गया होंगे जो मैंने आपको बतानी कुछ करी है और यह देखिए मैंने का था कैसे क्लियर होगा इसकोर होगा इंड चालिस नमबर की है या पचास नमबर की डिस्क्रिप्टिव हो गई तो इनके अलग-अलग कट भी बनेंगे और टोटल का भी कट बनेंगा और आपको सब क्वाइफा करना है तभी आप इसमें अंदर हो पाएंगे ठीक दोस्तों चलिए अब आप समाझ गया होंगे मेरी ब पड़ेगा अगर आप विजुली हैंडीकियाएं और आपको सहायक चाहिए असक्राइब चाहिए चाहिए रॉल्लाइन एक्स्ची पहले ओफ्लरेश्य करना ठीक हांओ एक्जामेशन सेंटर को बहुत यह को पता है ठीक है अच्यां अब मैं पता तो ऑक इस इंटर्व्यू के सेंटर्स जो है वो सिर्फ दस ही सेंटर हैं इंटर्व्यू जहां होंगे एहमदाबाद बैंगलूरू चंडिगर चिन्निक और हैदराबाद गुवार्ट जयपूर कोलकाता लखनो मुंबई निव देली ठीक है इनी जगा पर होना है हर जगा नहीं होना है और बस ठीक है इतना है तो एड्रेस प्रूफ अगेरा सब लगता है मैं आपको बताई दिया है ठीक है और देख लेता हूं और लिस्ट याद रखेंगे यह एक चीज़ सबसे इंपोर्टेंट हो गई है जब आप इंटर्वू के अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं यहां से तो आप इंटर्वू के लिए जब जाओगे तो आपको इस सब लेकर के जाना पड़ेगा और याद रखो एक्जामिनेशन होल में क्या क्या आपको लेकर जाना मैं बता जाता हूं आपका कॉल लेटर तो लेगा रहेगा एडमिट कार जो रहता है ठीक है इसके अलावा एक आपके ओरिजिनल आइडी रहेगी और उसी आइडी की एक फोटो कॉपी भी रहेगी और साथ में पासपोर्ट साइज फोटो भी लेकर के चले जाना दो या तीन वहां लगाने के लिए बोल सकता है और एक रहेगा आपका सेल्फ डेकलिरेशन फॉर्म वह जो कोरुना वाल प्रिंट निकाल लेना टेक है और अप्लिकेशन हो गया तो यह तो आपको और बताऊंगा जब इस इंटर्विव आप निकाल लोगे जर्मेंटर की डेट हैगी तो मैं अच्छे सब बता भी दूंगा इसको तो उसके लिए परशान बहुत हो यह सब जानने के लिए आपको नॉन क्रिमिलेर के तो उसका लग जाएगा में ना समझे रहाए यह सारी चीजिए वही वही लिखी में एक सर्थिस में नोसी दिखाएगा यह नोने कई बार बुला इसमें ठीक है कई बार बुला और फीस एक बार भरती तो नहीं जाएगी और यह भी बोले तीन साल तक त जाना है अपना अपना ठीक है 50 ml की बॉटल रहेगी ठीक है और सीधे आजाओ अब इसमें अब फीस की बात करते दोस्तों देखो तो सीस्टी और फिजिकली हैं इनको एप्लिकेशन फीस नहीं मांगी जारी लेकिन इंटीमेशन चार जब वह मांगा गया 175 तो रूटल इनक को और जो बच गया अपने ओबी सी यह ना नौन क्रिमीलियर वाले इड़लूएस एकनोमिक वीकर सेक्शन और जर्नल केंडिडेट इनको एप्लिकेशन फी 925 भी देनी है और एंटीमेशन फी 175 देना टोटल ग्यारा सो रूपे मतलब ओबी सी एड़लूएस और जनरल अगरी के लिए 1100 रूपी है और सी स्टी पीडवलू याने फिजिकल हैंडीक के लिए 175 रूपे है ठीक है यह आपको ध्यान रखना है अप्लाइब करने से पहले आपका पासपोर्ट साइस फोटो इसकी देख लो कैसे इसकी जो चुड़ाई है वह 4.5 और 3.5 तीन पॉंट रखना है ठीक है पहली बात तो और इसमें सीधे दिखना चाहिए टूपी नहीं पहना हो इदर देख रहा हो दोनों कान बराबर दिख रहे हो पीछे का बैक्ग्राउंड वाइट हो यह सब को पता है सब हर पेपर में पता रहता है ठीक है सिगनेचर कभी भी कैपिटल करके हैर वाइस से लिए कर अलग से लेको खिंदबर लिखो इसको करन पर अफिर अपलोड़ करो ठीक है तो आपको यह भी अपर सब्सक्राब करना है ओए फोता शवाट कर अटे म्सट्रीस पर करना है तो उसमें डाल दोगे तो आपको पासवर्ड और रेइस्ट्रेशन आ जाएगा फिर वाप पर जाना और फिर अभी बार सीधे लॉग इन करना लॉग इन करने के बाद आपको सीधे सब कुछ भरना सेव इंडेक्स करते जाना फिर फोटो अपलोड वगेरा के लिए आएगा तो भी मैं बताता हूं जाना कि किते क्या के भी कर रहेगा अब यहां पर देखे फोटो ग्राफ वहीं इस तब आपको बता देए किता कैसे होगा तो देखो पिक्सल भी याद रखना दोसे दोसो तीस पेंट में जाकर कि पिक्सल बदल सकते हो रिसाइज कर देना वहां पिक्स पिक्सल से आप इसे चेंज कर सकते 200-300 कर देना और कंप्रेस कर लेना ऑनलाइन ही अगर ज्यादा हो जाए तो बीस से पचास के बीच में यह चीज होनी चाहिए ठीक है सिगनेचर वगी रहा जो है में बताता हूं सिगनेचर लेट थं थंप इंप्रेशन एंड हैंड रिट प्रेशन हो ने तो सिगनेचर इतना होना चाहिए और जो लेट थंप इंप्रेशन आप 20-50 की में बीस के बीच में हो जाएगा ठीक है और यहां पर इंपरेशन के बारे में ने दे दिया कि कैसे कैसे आप कर सकते हो इतना पिक्सल्स में रहेगा तब इतने पहुंचेगा ठीक है इसको ध्यान रखना है और सब तो यह मैंने आपको बता दी यह बाते भी अब आगे चल देता हूं इसकैनिंग डॉक्यमेंट देखो इसकैन जितने भी करोगे सब जेपीजी में ही करना मैं पहले बता रहा हूं है ना उसके डिटेल में जाकर करके आप देख भी सकते हो और जहां जहां पर बोला गया हूं अपलोड कर देना बस फॉर्म भर देना ठीक है और बाकी जन्रल इंस्ट्रक्शन से एप्लिकेशन फॉर्म यह भरने से पहले इनने सब कुछ वही वही जो बाते उपर बूली ना वही सारी की सारी रिपीट कर दिये दोस्तों तो परशान मत होना कि इसमें कुछ छूटा है सब्सक्राइब करना पड़ेगा और एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए ठीक है और यह तक कहा दिया कि जो फोटो आप लगा रहे है उस फोटो से आप बदलते हुए नहीं दिखने चाहिए मतलब अपना एपीरेंस वैसी बना के रखना जैसे दिख रहे हो फोटो में व सेंटर की में बात कर रहा था सेंटर उनने दोले ना वहारे सेंटर इसमें दिया हुए ठीक है और बस फिर इसके अलावा कुछ मिलता नहीं है इसमें फिर भी मैं एक बार देख लेता हूं आपके लिए कुछ अगर हो तो और मिस कंड़क्ट और अन्फेर मत पाई जाना वह है यह दो मैंने आपको पहली बता दिया क्या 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 आपको लेकर करके जाना जब आपको रिटन टेस्ट में जाओगे ठीक है और दोस्तों अब मेरे ख्याद से इसमें कुछी बचा नहीं है तो बस बाक्री डेड़ अगरा हो गई है ठीक है और आकरी में एक चीज़ और देख लो इसमें जो आप सब को देखे रहना है और यह है दोस्तों एक सब्सक्राइब नीचे पहुंजा यह रहा सेल्फ डेकलरेशन यह वह है कि मुझे नकाफ है फीवर है सब यह मालूम है प्रिंट निकालते हो आप तो यह सब मैं आपको दे रहा हूं ठीक है तो दोस्त नहीं है यह मैंने आपको बता दिया है जो सेड़ी में अल्रेडी कर रहे है ठीक है और बाकि सबको सब्सक्राइब करता हूं आपको यह समझ में आई होगी कोई भी डाउट होने पर आप बेज़े जाक कमेंट करिए मैं आपको बिलकुल उसका जवाब दूँगा थोड़ी और कोई भी डाउट आए तो आप मुझे से पूछिए ठीक है आपने मुझे सुना उसके लिए धन्यवाद दोस्तों आप और भी लेक्षर जाकर देख सकते हैं डिसकेशन में मनोच के चैनल पर इसका एड्मिट कार्ड बगएरा की जानकरी मैं आपको तुरंत ही दूँग